नमस्कार दोस्तों सैनेक वेलपेर में एक बार फिर आपका स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में आर्मी होलिडे हॉम्स के बारे में बताऊंगा कहां कहां पर हैं किसको कितना ओथ्राइजेशन है और बोकेंग के लिए किस से कॉंट्रेक्ट करना है इत्याजी पर दोस्तों यह आर्मी होलिडेज की अप्डेडिट लिस्ट यह देखिए वेस्टन कमांड के अंदर कसोली में ओफसर्स के लिए 15 है जेश्यो ओवार्स के लिए अवलेबिल्टी नहीं है सिमला में ओफसर्स के लिए 4 जेश्यो ओवार्स के लिए यहां भी अवलेबिल्टी नह यह देगे दोस्तो नॉर्धन कमांड में लेके अंदर अफसर्स के लिए साथ हैं, जेशियो जवान के लिए नहीं है, स्रीनेगर में अफसर्स के लिए 12 हैं, जेशियो जवान के लिए नहीं है, यह contact नमबर हैं, आप इसे mobile से booking कर सकते हैं, ताउत वेस्टन कमांड में जेशियो जवान के लिए 11 हैं, और उट्टी में अफसर्स के लिए 19 जेशियो जवान के लिए नहीं हैं, और यह उनके contact नमबर जिनसे आप booking कर सकते हों, देगे दोस्तोंag जेसिपृपट कमांड के अंदर मसूरी में अफसर्स के लिए 10 जेशियो जवान के लिए 4 जवान क अब लेविल हैं और यहां पर यह उनके contact नमबर दी हो हैं यहां से आप booking कर सकते हैं आप दोस्तो इस्टन कमार्ड में दार्जलिंग के अंदर officers के लिए 7, JCOs के लिए 2, जवान के लिए 6 अब लेविल हैं और सिलों के अंदर officers के लिए 12, JCOs के लिए 3 और जवान के लिए 11 अब लेविल हैं और यह contact नमबर हैं booking के लिए दोस्तो यहां देखिए दोस्तो जो booking charge है परड़े 300 रुपे है JCOs के लिए 200 रुपे और जवान के लिए 200 रुपे यहां पर दोस्तो civilian के लिए booking के लिए facility दी गई है officers के equivalent जो भी है उनके लिए 400 रुपे है JCO equivalent के लिए 300 रुपे और OR equivalent के लिए 200 रुपे परड़े charge है यह civilian का charge है यानि कि civilian का charge आर्मी परसनल से 100 रुपे एक्स्ट्रा है देखे दोस्तो city में surround board की तरफ से आर्मी के लिए booking के लिए holiday homes की शुबदा दी गई है यह आप online booking कर सकते हो और vip जो passes मिलते हैं वो आर्मी ओपसर्स, बिर्गेडियर एंड एवो वालों को मिलते हैं वो serving हो या retard दोनों के लिए दोस्तो यह थी आर्मी holy days homes के बारे में जानकारी अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो ज्यादा से ज्यादा सेर करें thanks for watching this video जैहिं जैभारत